मतलब जो जेटेट है और सीटेट उनके लिए दोनों के लिए ये फिर लागू हुआ था। फिर रातों रात इसमें हटवा करके प्रेशर बिल्ड करके राजनीतिक षड्यंत्र करते हुए इसको हटाया गया और इसमें हस्ताक्षर भी आप देख सकते हैं, उस समय जो शिक्षा मंत्री थे जगन्नाथ महतो जी, उनका हस्ताक्षर है। हम लोग को तो ऐसा नहीं लगता है कि सरकार को नियुक्ति देना चाहती है, क्योंकि नियोजन नीति फंसा करके तीन वर्ष खींच लिए, अभी मात्र एक साल बचा हुआ है लगभग सरकार के पास, उसमें अभी अगर नियुक्ति नहीं होता है तो फिर पाँच वर्ष बीत जाएँगे और यहाँ का युवा जो है पीड़ित ही होगा। एक और दो हज़ार सोलह के बाद लगातार बच्चों को एडमिशन ले रही है, बीएड का एंट्रेंस करवा रही है, एडमिशन ले रही है, और जब नौकरी देने की बात आ रही है तो उनको बोले मौका ही नहीं देंगे। और जेटेट का परीक्षा जो है आप जो है कम से कम जो है जो सात वर्षों से आप एक बार भी नहीं लिए हैं, जब वैकेंसी आ रही है उससे पहले आयोजित करा लीजिए, और नहीं तो फिर आपको सीटेट को समतुल्य मानते हुए उसका आप इसको फिर आगे बढ़ाइए। चूँकि क्या कम से कम आप जब नियुक्ति निकाल रहे हैं तो हमें बस एक परीक्षा में बैठने का मौका दीजिए। ये तमाम जितने आला अधिकारी हैं, शिक्षा सचिव सर से भी मिलकर बात को रखे हैं, वो कहते हैं कि पॉलिसी मैटर है, सरकार को इस पर ध्यान देना है। सीएम से जो पाँच चार दिन पहले मिले थे तब भी वो कहे थे कि हम लोग जो है इस पर लाना चाहते हैं, तो कुछ लोग अड़ंगा डाल देता है। तो हमारा बस एक ही चीज़ कहना है सरकार से कि आप नीति संगत और न्याय संगत जो है संवैधानिक दायरों में काम कीजिए, और आप अगर ऐसा नहीं करेंगे तो फिर मामला जा करके कोर्ट में फंस।
डीएलएड, बीएड, नॉइस, सीटेट सभी परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद भी हमारे साथ कुछ शिक्षक अभ्यर्थी हैं, फिर भी वो बेरोजगार हैं। इनकी आज ये लोग जो हैं सरकार से कुछ मांग कर रहे हैं, हम इनसे जानेंगे कि क्या मांग है, आपकी क्या मांग है सरकार?
देखिए, सबसे पहले तो मैं बता दूँ कि हम लोग जो यहाँ पर उपस्थित हुए हैं सारे लोग, हम लोग का विगत जो है लगभग छः महीने से लगातार और तीन वर्षों से पूर्व लगातार हम लोग इस पर कोशिश कर रहे हैं कि सरकार जो है जेटेट की परीक्षा जो नहीं ली है उसको या तो आयोजित करवा ले और नहीं तो फिर राज्य में सीटेट को मान्यता दे करके वैसे बच्चों को इसमें शामिल कर ले, ताकि जो पंद्रह पच्चीस हज़ार नौ सौ छियानवे पदों के लिए पहला फेज में जो वैकेंसी आने वाली है शिक्षकों की, उसमें हम सभी को बैठने का मौका मिले और उसमें अगर हम लोग के अंदर योग्यता होगा, टैलेंट होगा, हम परीक्षा में बैठेंगे और अगर मेरिट लिस्ट में हम लोग क्वालिफाई करते हैं तो फिर हमें नौकरी मिलेगी। तो हम लोग का मांग मोटा मोटी बस यही है कि हमें परीक्षा में बैठने का मौका मिले और परीक्षा में बैठकर हम लोग अगर उत्तीर्ण होते हैं तो हमें नौकरी मिलेगा।
मतलब आपके कहने का मतलब है कि आप लोगों को सरकार की तरफ से मौका भी नहीं दिया जा रहा है।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, हम लोग को जो है ना राज्य गठन के बाद मात्र अभी तक जो है 2013 में और 2016 में दो ही बार जो है जेटेट का परीक्षा हुआ है। और नियम ये है कि झारखंड जो सरकार जो नियमावली बनाई है, झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा नियमावली 2019, उसके आधार पर सरकार को कम से कम हर वर्ष अनिवार्य रूप से एक परीक्षा शिक्षक पात्रता परीक्षा का आयोजित कराना ये उनको जो है बाध्यकारी है, ऐसा नियम उन्होंने खुद बनाया है। बारह नंबर रूल में ये साफ साफ जो है मेंशन्ड है। तो हम लोग का मांग यही है कि आप जो नियम बना है उसका अनुपालन कीजिए और जेटेट का परीक्षा जो है आप जो है कम से कम जो है जो सात वर्षों से आप एक बार भी नहीं लिए हैं, जब वैकेंसी आ रही है उससे पहले आयोजित करा लीजिए और नहीं तो फिर आपको सीटेट को समतुल्य मानते हुए उसका आप इसको फिर आगे बढ़ाइए। चूँकि क्या है कि सीटेट और जेटेट में कोई अंतर अब रहा नहीं, चूँकि झारखंड में भी नियोजन नीति निरस्त होने के बाद झारखंड सरकार अब खुद जो है अधिसूचना ला करके हिंदी, अंग्रेजी और संस्कृत को यहाँ पर ऐड कर चुकी है। और सीटेट में भी हम लोग लैंग्वेज जो क्षेत्रीय भाषा का एक यहाँ पर विवाद रहता है, हम लोग झारखंड में हिंदी अंग्रेजी से सीटेट क्वालिफाई किए हैं और राज्य में हिंदी और अंग्रेजी को यहाँ पर मान्यता दिया गया है। इसके अलावा उड़िया, बांग्ला, इन भाषाओं को भी क्षेत्रीय भाषा के रूप में झारखंड में मान्यता है और उड़िया भाषा में भी बहुत लोग बांग्ला भाषा में भी जो है सीटेट उत्तीर्ण करते हैं, उर्दू में भी उत्तीर्ण करते हैं और वैसे छात्र भी सीटेट में भी फिर उत्तीर्ण करते हैं। तो किसी भी प्रकार का विभेद करना सीटेट और जेटेट में अब जो है रहा ही नहीं। तो अब सीटेट को जो है जेटेट के समतुल्य मान करके सरकार को पहल करते हुए सीटेट को झारखंड में लागू कर देना चाहिए और वैसे गुणवत्ता युक्त बच्चे, चूँकि सीटेट जो होता है वो भारत सरकार की सबसे कठिन शिक्षक पात्रता परीक्षा होती है, तो वैसे बच्चों को अगर हम लोग इसमें लाएंगे तो निश्चित रूप से जो है शिक्षा व्यवस्था में अच्छे गुणवत्ता युक्त शिक्षक आएंगे और जो बहिपरिचित बहाली आने वाली है उसमें बहुत सारे बेरोजगार बच्चों को नौकरी भी मिलेगा।
अभी सरकार के द्वारा कुछ बहाली लाई गई है शिक्षकों की, तो उसमें भी आप लोगों को मौका नहीं मिला?
बिल्कुल नहीं। जैसे कुछ दिनों पहले अल्पसंख्यक स्कूलों में बहाली आया था, उसमें भी साफ साफ लिख देते हैं कि जेटेट ही अनिवार्य होगा। इसके अलावा जितने भी सरकारी विभाग में शिक्षकों के पद के लिए बहाली आता है उसमें भी यही कंडीशन डाल दिया जाता है कि जेटेट उत्तीर्ण होना चाहिए। तो ऐसे में हम लोग लगातार जो है संघर्ष कर रहे हैं और हमें जो है वहाँ से फिर बाहर कर दिया जा रहा है। तो हमारा बस यही मांग है कि कम से कम आप जब नियुक्ति निकाल रहे हैं तो हमें बस एक परीक्षा में बैठने का मौका दीजिए। और ये लगातार इसको लेकर के जितने भी जनप्रतिनिधि हैं, मुख्यमंत्री सर हैं, पूर्व में जो शिक्षा मंत्री रहे, अभी हालांकि वो नहीं रहे, तो उनसे भी हम लोग मिल करके अपनी बातों को रखें। तमाम जितने आला अधिकारी हैं, शिक्षा सचिव सर से भी मिलकर बातों को रखे हैं, वो कहते हैं कि पॉलिसी मैटर है, सरकार को इस पर ध्यान देना है। सीएम से जो पाँच चार दिन पहले मिले थे तब भी वो कहे थे कि हम लोग जो है इस पर लाना चाहते हैं, तो कुछ लोग अड़ंगा डाल देता है। तो हमारा बस एक ही चीज़ कहना है सरकार से कि आप नीति संगत और न्याय संगत जो है संवैधानिक दायरों में काम कीजिए, और आप अगर ऐसा नहीं करेंगे तो फिर मामला जा करके कोर्ट में फंसे, फंसा, फंसेगा। जैसा नियोजन नीति फंसा था और सोलह दिसंबर दो हज़ार बाईस को जब उसका फैसला आया तो नियोजन नीति फिर रद्द हुआ, और जिससे क्या हुआ कि नियुक्ति वर्ष का जो लगातार चर्चा चला था, दो हज़ार इक्कीस होगा, दो हज़ार बाईस होगा, तेईस तक भी लोगों को आज तक रोजगार नहीं मिला। मात्र तीन सौ संतावन पदों पर जेएसएससी के माध्यम से बहाली हुई, और जिसके कारण लगातार जो आर्थिक तंगी के कारण बच्चों आत्महत्या कर रहे हैं, उनका जीवन जो है खत्म हो रहा है, उनका जो है जो है जो ये जो टाइम होता है, जितना एज होता है वो क्रॉस कर रहा है। तो ऐसे में लगातार जो माँ बाप के पैसे हैं वो बर्बाद हो रहे हैं, और हम लोग भी लगभग दो ढाई लाख रुपया खर्चा करके ट्रेनिंग किए हैं, जिसमें बीएड और डीएलएड ट्रेनिंग लेते हुए उसके अलावा लगातार पढ़ाई कर रहे हैं, तो उम्मीद है कि शिक्षक बनेंगे बोल के। और एकमात्र इसका उपयोग आपका जो है, आप अगर बीएड और डीएलएड करते हैं तो उसका उपयोग एकमात्र जो है आप शिक्षक बनेंगे तभी होता है, अन्यथा इसका कोई उपयोग नहीं होता है। तो ऐसे में सरकार एक और दो हज़ार सोलह के बाद लगातार बच्चों को एडमिशन ले रही है, बीएड का एंट्रेंस करवा रही है, एडमिशन ले रही है, और जब नौकरी देने की बात आ रही है तो उनको बुरे मौका ही नहीं देंगे। तो ये सरासर जो है ना हमारे साथ नाइंसाफ़ी है, इसी के खिलाफ लगातार हम लोग विरोध कर रहे हैं। और कुछ डॉक्यूमेंट्स भी आपको दिखाऊंगा, अगर ये सरकार अगर इस पर पहल नहीं करती है तो फिर ये जाकर के मामला में कोर्ट में फंसेगा, नियुक्ति प्रक्रिया फिर बाधित होगी, और फिर उसके लिए जिम्मेदार कोई और नहीं होंगे, फिर वो यहाँ के जो सरकार है वही इसके जिम्मेदार होगा। मैं दिखाता हूँ आपको किस प्रकार से कुछ डॉक्यूमेंट्स है।
मतलब आप कहना चाह रहे हैं कि इसके बाद आप लोग अब कोर्ट जाएंगे?
हाँ, अगर सरकार हमारी बातों को नहीं मानेगी तो हम लोग निश्चित रूप से हम जितने लोग हो सकते हैं कोर्ट जाएंगे। ऑलरेडी हमारा केस 11 तारीख को सुनवाई के लिए लगा हुआ है। एक हम लोग पहले केस कर चुके हैं जिसमें हम लोग 20 पिटिशनर बने थे उसमें, और वो केस का सुनवाई जो है आपका मंगलवार 11 तारीख को हाई कोर्ट में होगा। और लगातार हम लोग और जो है केस जितना हो सकता है हम लोग जो है हम लोग जोर लगा देंगे न्यायालय के माध्यम से। और हम लोग लगभग 300 से ज़्यादा लोग फिर रिट पिटीशन डाल रहे हैं, पीआईएल करेंगे और जितना हो सकता है जो भी कानूनी विकल्प हमारे पास होंगे एड़ी चोटी एक कर देंगे, लेकिन हमें नियुक्ति में मौका मिलना चाहिए। इस पर हम लोग जो है पुरजोर तरीके से अपना जितना हो सकता है हम लोग इस पर संघर्ष भी करेंगे। आप
पूरे झारखंड में ऐसे कितने स्टूडेंट्स होंगे जिन्होंने सीटेट पास किया है?
ये एग्जैक्ट आंकड़ा अभी फ़िलहाल तो नहीं बता सकते हैं, लेकिन मान के चलते हैं कि हम लोग लगभग दस हज़ार से लेकर के बीस हज़ार बच्चे हो सकते हैं और ये इस आंकड़ा सरकार के पास होगा। हम लोग इस पर किसी प्रकार का मतलब जो है एग्जैक्ट आंकड़ा बताना मुश्किल होगा अभी फ़िलहाल तो। अभी जैसे आप सीटेट का जो के बी एस का जब परीक्षा हुआ था उसमें भी लगभग बहुत सारे एग्जाम सेंटर झारखंड में बने थे, जिसमें झारखंड के बच्चे ही वहाँ पर जाकर के बी एस की परीक्षा में बैठे थे। तो वहाँ जो है एक आंकड़ा जो आके सामने आता है वो लगभग बीस पच्चीस हज़ार लोग होंगे ऐसे। तो हमारे साथ भी लोग डायरेक्टली और इनडायरेक्टली जो अभी फ़िलहाल हम लोग जहाँ तक पहुँच पाए, जितने हमारे संगठन में जो हमारा संगठन है झारखंडी सीटेट उत्तीर्ण अभ्यर्थी संघ, उसमें लगभग जो है तीन चार हज़ार बच्चे अभी हैं फिलहाल हमारे साथ। तो उतने बच्चे तो हमारे साथ हैं, बाकी इनडायरेक्टली बहुत सारे लगातार बच्चे नए नए कॉन्टैक्ट होता है तो वो जुड़ते हैं, जो बहुत सारे लोगों को जानकारी पहुँचती है मीडिया के माध्यम से आप लोगों का, तो वो फिर हम लोग संपर्क करते हैं। तो हम उन लोगों के माध्यम से हम लोग आगे बढ़ने का और लगातार आंदोलन भी किए हैं और आगे भी ये जरूरत पड़ेगा तो हम लोग जो है जो विकल्प है चौतरफा तैयारी का, न्यायालय का भी, और इसके अलावा जो कानूनी विकल्प के अलावा जो है आपका राजनीतिक विकल्प जो है पॉलिटिकल प्रेशर बिल्ड करने का, वो भी हम लोग करेंगे। आपको मैं एक डॉक्यूमेंट दिखाना चाहूँगा जिसमें ये पारा शिक्षक सेवा शर्त नियमावली दो हज़ार इक्कीस निकला था, जिसका प्रारूप ये है। और इस पर जो है क्या हुआ था कि जो पारा शिक्षक हैं जो जेटेट क्वालिफाई होते हैं उनको मानदेय बढ़ोतरी करके मिलता है, और लेकिन जो सीटेट उत्तीर्ण है उनको नहीं मिलता है। तो ये देखिए कितना बड़ा दुर्भाग्य है, जो लोग सीटेट क्वालिफाई है उनको मानदेय बढ़ोतरी नहीं मिल रहा है, जबकि वो सबसे कठिन शिक्षक पात्रता परीक्षा भारत सरकार की है, उसको वो लोग क्वालिफाई किए हैं। और उसके माध्यम से लोग जो है नवोदय विद्यालय में टीचर बनते हैं, केंद्रीय विद्यालय में टीचर बनते हैं, सैनिक विद्यालय में टीचर बनते हैं, जहाँ गुणवत्ता की एक अलग पहचान है, दिल्ली सरकार भी उसको मानती है। इसके अलावा बहुत सारे बिहार में भी सीटेट लागू है, आपका जो है यूपी में सीटेट लागू है, उत्तराखंड में लागू है। तो फिर एकमात्र राज्य जहाँ पर शिक्षा इतना लचर व्यवस्था है वहाँ नहीं मान रही है। आपको दिखाऊंगा कि इसमें क्या हुआ था, तो आप इसमें देखिएगा कि जो है 2021 में आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है शिक्षक पात्रता परीक्षा जेटेट ऑब्लिक सीटेट उत्तीर्ण स्नातक प्रशिक्षित एवं इंटरमीडिएट प्रशिक्षित पारा शिक्षकों के लिए ये ये बना था। मतलब जो जेटेट है और सीटेट उनके लिए दोनों के लिए ये फिर लागू हुआ था। फिर रातों रात इसमें हटवा करके प्रेशर बिल्ड करके राजनीतिक षड्यंत्र करते हुए इसको हटाया गया। और इसमें हस्ताक्षर भी आप देख सकते हैं, उस समय जो शिक्षा मंत्री थे जगन्नाथ महतो जी, उनका हस्ताक्षर है। इसके अलावा जो है किरण कुमार पासी जो है राज्य परियोजना निदेशक हैं, उनका हस्ताक्षर है। इसके अलावा शिक्षा सचिव उस टाइम जो थे राजेश सर, राजेश सर उस टाइम के, तो राजेश कुमार शर्मा सर का भी यहाँ पर हस्ताक्षर है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो देखिए जहाँ सीटेट और जेटेट को यहाँ पर इक्विवेलेंट कर दिया गया था, तो बस इसमें क्या ऐसा कारण है कि फिर इसको हटा दिया जाता है बीच में। इतना सारा आप डॉक्यूमेंट में साइन देख सकते हैं, कानूनी है। इसके अलावा आपको कुछ और डॉक्यूमेंट दिखाऊंगा जिसमें आप देख सकते हैं किस प्रकार से जो है सरकार का जो है ये स्कूली शिक्षा एवं जो है साक्षरता विभाग है, उसका प्राथमिक शिक्षा निदेशालय के द्वारा चार दस दो हज़ार उन्नीस को जो है एक अधिसूचना जारी किया गया था, जिसमें झार झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा जो है किस प्रकार से उसका नियमावली से संबंधित ये इसमें प्रारूप तैयार है। इसमें आप देख सकते हैं, आपको दिखाऊंगा बारह नंबर जो है इसमें साफ साफ यहाँ पर ये मेंशन है कि शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित कराने वाले प्राधिकार को प्रत्येक वर्ष में कम से कम एक परीक्षा आयोजित करवाना अनिवार्य होगा। ये नियम इन्होंने खुद बनाया, झारखंड सरकार ने नियम बनाया है। तो अगर नियम है, अनिवार्य है, हर साल होना चाहिए, तो पिछले सात वर्षों से जेटेट की परीक्षा क्यों नहीं हो रही है फिर? ये तो सवाल है ना। और अगर इसी को पॉइंट बना करके हम लोग कल को न्यायालय जाते हैं तो फिर ये फिर बाधित होगा कि नहीं होगा? ये तो सवाल है, सरकार को सोचना चाहिए। और सरकार क्या चाहती है फिर सारे नियुक्तियों को फिर जा करके कोर्ट में फंसा देना या नियुक्ति देना? हम लोग को तो ऐसा नहीं लगता है कि सरकार को नियुक्ति देना चाहती है, क्योंकि नियोजन नीति फंसा करके तीन वर्ष खींच लिए और मात्र एक साल बचा हुआ है लगभग सरकार के पास, उसमें अभी अगर नियुक्ति नहीं होता है तो फिर पाँच वर्ष बीत जाएंगे और यहाँ का युवा जो है पीड़ित ही होगा। आपको एक डॉक्यूमेंट और दिखाता हूँ किस प्रकार से जो है आपका बिहार सरकार जो है, ये बिहार सरकार का शिक्षा विभाग का अधिसूचना है। इसमें भी आप देख सकते हैं कि आपका जो है यहाँ देखिएगा, केंद्र अथवा बिहार सरकार द्वारा, केंद्र अथवा बिहार सरकार द्वारा कक्षा छठी आठवीं तक पढ़ाने के लिए शिक्षक के रूप में नियुक्ति हेतु आयोजित शिक्षक पात्रता परीक्षा टीईटी में उत्तीर्ण। यहाँ लिख रहा है केंद्र अथवा बिहार, दोनों को मान रहा है, बिहार सरकार का भी टेट को मान रहा है और सीटेट को भी मान रहा है। तो झारखंड में ऐसा क्यों नहीं हो रहा है? आप जाइएगा देखिएगा कि आपका जो उत्तराखंड में वहाँ भी दोनों को मानता है, ठीक है। इसके अलावा और एक चीज़ मैं पॉइंट आउट करना चाहूँगा, चूँकि यहाँ पर एक चीज़ आप देखिएगा, भारत का नागरिक और बिहार राज्य के निवासी आवेदन करेंगे, ऐसा करके बिहार सरकार जो है आपका बाहर के बच्चों को वहाँ पर नियोजन में नहीं शामिल करती है। तो झारखंड सरकार भी ऐसा करके कि यहाँ पर भी झारखंड के बच्चों को शामिल करने का जो विचार है, जो मूलवासी बच्चों का है, वो कर सकती है, लेकिन झारखंड सरकार ओपन कर दी, जिसके कारण विवाद बढ़ता हुआ जा रहा है। अभी आपको और एक चीज़ आपको दिखाऊंगा अभी किस प्रकार से जो है त्रिपुरा हाईकोर्ट के जजमेंट मेरे पास है, उसमें भी 2019 और 2020 मात्र दो वर्षों के लिए जो है टेट परीक्षा नहीं हो पाया था, क्योंकि वहाँ पर जो है विशेष आपदा आ गया था, पेंडेमिक आ गया था, जिसके कारण बच्चे जो है जब विज्ञापन आ रहा था शिक्षकों का, वहाँ पर कोर्ट चले गए थे। और वहाँ का जजमेंट आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पर क्या कहता है कि Thus, the respondents are directed to allow the writ petitioners and other CTET qualified candidate who passed the test during the year 2019 and 2020 when the state government did not conduct TET at all to be considered for recruitment as a teacher under the Director of Elementary Education in Tripura. मात्र दो वर्ष नहीं हुआ था, 2019 और 20, वहाँ पर कोर्ट में जब बच्चे गए तो उनको जो है शामिल करने का निर्देश माननीय उच्च न्यायालय के माध्यम से वहाँ पर दिया गया। तो झारखंड सरकार अगर ऐसा नहीं करेगी तो हम लोग को भी फिर बाध्य होकर न्यायालय जाना पड़ेगा, और न्यायालय जब जाएंगे तो इन्हीं सारे आधार बना करके हम लोग वहाँ पर अपनी बातों को रखेंगे। और ऐसा असम में भी हुआ जिसमें 916 पिटिशनर बने थे, जहाँ पर वहाँ पर भी मौका मिला, अरुणाचल प्रदेश में है, दिल्ली में है। तो इन्हीं सारे आधार बनाकर अगर सरकार नहीं बोले मानेगी हमारी बातों को, तो हम लोग फिर न्यायालय जाएंगे और बाद में अगर सरकार के माध्यम से ये नियुक्ति बाधित होती है तो इसके जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ सरकार होंगे। हमारा हम लोग लगातार सर, मुख्यमंत्री सर से मिल करके अपनी बातों को रखने का काम किए हैं, अभी भी कर रहे हैं, अभी भी आपके माध्यम से हम गुहार लगा रहे हैं कि अगर सरकार हमारी बातों को मान जाती है और हमें बस मौका दे देती है परीक्षा में, तो निश्चित रूप से हम लोग जो है पढ़ाई पढ़ाई करेंगे और हम लोग को जो है पढ़ाई करना, लोग छात्र हैं और लगातार इन सारी चीज़ों में एक एक बच्चा अपना जो है पेट काट के फीस दे के आंदोलन करना, यहाँ न्यायालय जाना, इतनी सारी समस्याओं को झेलना, यहाँ रांची में आकर के पाँच सात हज़ार रुपये का खर्चा है अगर रेंट लेके बच्चा पढ़ाई करेगा। हम लोग लगभग पाँच छः वर्षों से जो है ना इतने सारे खर्चे कर चुके हैं और ट्रेनिंग करके दो ढाई लाख खर्चे कर चुके हैं। अगर ऐसे में सरकार अगर हम लोग को शामिल नहीं करती है तो फिर हम लोग के पास कोई ऑप्शन नहीं होगा, हम लोग बेरोजगार रहेंगे और हमारा जीवन बर्बाद हो जाएगा।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.